यूं तो क्रिकेट में हार जीत होता ही रहता है, लेकिन प्लेऑफ से पहले गुजरात से यह हार सीएसके को चुभेगा जरूर। इस हार के बाद सीएसके और प्लेऑफ की दूरियां बढ़ेगा जरूर। सीएसके क्या टॉप फोर में जाएगा, इसको लेकर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क आ गए हैं। बची हुई मैच में अगर आरसीबी सीएसके को हरा देता है तो प्लेऑफ का रास्ता बंद हो सकते हैं सीएसके का। और ये इसलिए हुआ है कि गुजरात ने अपने घर पर चेन्नई को बता दिया कि किंग हम हैं। गुजरात ने चेन्नई को 35 रनों से हरा दिए। गुजरात इस मुकाबले में वन साइडेड खेल रहे थे। shubmangill और साई सुदर्शन ने गुजरात की पारी की जब शुरुआत की तो पहला विकेट 210 रन पर गिरी और चेन्नई जब बल्लेबाजी के लिए आए तो 10 रन पर 3 विकेट गिर गए थे। अजिंक्य रहाणे, रचिन रविंद्रा और ऋतुराज गायकवाड़ जल्दी आउट हो गए और इस मैच को गंवा गए। अगर आपकी टॉप खिलाड़ी एक एक शून्य बनाकर आउट हो जाते हैं तो आप मैच कैसे जीतोगे? चेन्नई ना कि ये मैच हारते हैं, उनका नेट रन रेट भी गिर जाते हैं। और गुजरात ने इस जीत के साथ आरसीबी, एलएसजी और डीसी को खुशी का मौका दे दिया। सीएसके इस बात को लेकर खुश है कि dhoni आए और छाए। dhoni ने अपना काम कर दिया, 11 गेम पर 26 रन बनाए, 3 सिक्सेस मारकर महेंद्र सिंह ने माहौल बना दिए। इस मैच में हार का मतलब है प्लेऑफ में समस्या, और ये बात सीएसके जानती है और इसीलिए मोइन अली को ऊपर भेजा गया। उन्होंने 26 गेम पर 56 रन ठोक दिए। मिशेल ने अच्छी बल्लेबाजी की, 34 गेम पर 63 रन बनाए, लेकिन रविंद्र जडेजा और शिवम दुबे वो काम नहीं कर पाए जिनके लिए वो जाने जाते हैं। लेकिन इस मैच में मोहित शर्मा ने अपना कमबैक किया। वो मोहित शर्मा जिसको पिछला मैच में आरसीबी ने बहुत पिटाई किया था, यही वो मोहित शर्मा जो पिछले साल आईपीएल में धूम मचा दिया था और ये भी बात हो रहा था कि इनको इंडियन टीम में लाना चाहिए, लेकिन इस साल अच्छा नहीं गुजरा उनका। मोहित शर्मा ने इस मैच में गेम चेंज कर दिया जब उनको मिडिल ओवर्स में गेंदबाजी करने के लिए दिया गया। मोहित शर्मा आए और 13 नंबर ओवर में मोइन अली और मिशेल को आउट कर दिया। इन दोनों ने ही सबसे अच्छा बल्लेबाजी किया था चेन्नई की तरफ से। इन दोनों को आउट करने के बाद चेन्नई की कमर टूट गई। साई सुदर्शन जब पीली जर्सी के सामने आता है तो उनके अंदर से शेर निकल आता है। बीते साल भी फाइनल में 96 रन बनाए थे और इस बार 103 का पारी खेला और शानदार पारी खेला। shubmangill ने भी 104 रन की शानदार पारी खेला और इसी का असर था कि गुजरात ने 231 रन बना दिए थे 20 ओवर में।
इस मैच में चेन्नई की तरफ से tushar deshpande ने शानदार गेंदबाजी की आखिरी के ओवरों में, जिसकी वजह से 250 तक पहुंचने से रोक पाया गुजरात को। और गुजरात की तरफ से मोहित शर्मा ने शानदार गेंदबाजी की, उन्होंने 4 ओवर में 31 रन देकर 3 विकेट चटकाए। और राशिद खान ने 4 ओवर में 38 रन देकर 2 विकेट चटकाए। और इन्हीं की गेंदबाजों का असर है कि ये मैच सीएसके जीत नहीं पाए। लेकिन यहां से सीएसके का राह है मुश्किल होने वाला है, उनका रन रेट गिर गई है। हालांकि सीएसके की अभी भी 2 मैच बाकी है, लेकिन आरसीबी की उम्मीद यहां से बढ़ जाती है क्योंकि एक मैच आरसीबी के साथ भी है सीएसके का। और सीएसके का अगला मैच जो है वो राजस्थान रॉयल्स के साथ है, जो काफी मुश्किल होने वाला है क्योंकि उस टीम में है रियान पराग, उस टीम में है संजू सैमसन। सीएसके के लिए अगला दोनों ही मैच आसान नहीं होने वाला। अगर दोनों मैचों में से किसी एक मैच में सीएसके हार जाए तो प्लेऑफ का रास्ता मुश्किल हो सकता है। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।